आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो ये क्वेश्चन है इसमें हमें बोला है कि ये metal having work function, हमें क्या दिया हुआ है, work function is subjected to a light having wavelength, जिसका वेवलेंथ दिया हुआ है हमें 300 nanometre, then maximum kinetic energy of the emitted photoelectron is, हमें वो बतानी है कि मैक्सिमम kinetic energy उसकी क्या होगी। तो देखिए स्टूडेंट, क्या होता है कि जब भी क्या होता है कि कोई लाइट, अगर हमारी कोई लाइट है जो हमारी metal पे पड़ी है, ठीक है, अगर हमारी कोई लाइट, ठीक है, वो अगर हमारी metal पे पड़ी तो क्या होगा कि इसके इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट कराने के लिए एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होगी, ठीक है। तो वो जो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है उसको हम क्या बोलते हैं, work function. उसको हम क्या बोलते हैं, work function, और उसको हम ई नॉट से डिनोट करते हैं। वो हमारा क्या होता है, work function, ठीक है, ठीक है। अब क्या हुआ, ये क्या होती है, मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो उसको एक्साइट कराने के लिए चाहिए होती है। तो जो बाकी अमाउंट ऑफ एनर्जी जो बच गई वो क्या होती है, एज अ kinetic energy उसमें स्टोर रहती है, ठीक है। तो यानी कि हम क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, हम ये लिख सकते हैं कि जो हमारी टोटल एनर्जी है, जिस एनर्जी की लाइट हमारे इस metal पे पड़ी वो किसके इक्वल हो जाएगी, ई नॉट, ठीक है, E naught plus kinetic energy, ठीक है। जो का एनर्जी बच गई वो क्या हो जाएगी हमारी kinetic energy. देखिए अब हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे एनर्जी हमको क्या लिख सकते हैं, एच सी बाय लैम्डा, क्या होता है, H nu, nu is C by lambda, ठीक है। ई नॉट हमें दिया हुआ है 4.41 into ten raise to power minus nineteen, ठीक है, प्लस हमें क्या पूछा है, kinetic energy हमसे पूछी गई है कि उसकी मैक्सिमम kinetic energy क्या होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए एच का वैल्यू हमें दिया हुआ है 6.63 into ten raise to power minus thirty four, इन वैल्यूज को हम सब्सटीट्यूट करेंगे। सी का value 3 into ten raise to power eight, ठीक है, एंड लैम्डा हमें दिया हुआ है, लैम्डा की वैल्यू भी हमें दी हुई है। लैम्डा हमें कितना दिया हुआ है, 300 नैनोमीटर, तो ये क्या हो जाएगा, 300 into ten raise to power minus nine, इसको मीटर में लिखा हमने, ठीक है। अब यहाँ पे ये किसके इक्वल है, 4.41 into ten raise to power minus nineteen plus kinetic energy max, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ से सॉल्व करके आएगा हमारा 6.63 into ten raise to power minus nineteen, क्यों, क्योंकि ये क्या हो जाएगा, ten raise to power minus seven, ऊपर जाएगा ये plus eight and three and three cancel हो जाएंगे, तो ये हमारा आ जाएगा 6.63 into ten raise to power minus nineteen is equal to 4.41 into ten raise to power minus nineteen plus kinetic energy मैक्स, ठीक है। यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको 6.63 into ten raise to power minus nineteen, ये क्या हो जाएगा इधर minus four point four one into ten raise to power minus nineteen plus is equal to kinetic energy, ठीक है। इसको अगर हम सॉल्व करें तो ये हमारा क्या आएगा, two point two point two two into ten raise to power minus nineteen, ठीक है, kinetic energy आ गई हमारी। अब हमसे क्या पूछा है, यहाँ पे हमें किस फैक्टर में बतानी है कि यहाँ पे मल्टीपल क्या होगा, ten raise to power minus twenty one, minus twenty one, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, इसको हम लिख सकते हैं two two two, two twenty two into ten raise to power minus twenty one is equal to kinetic energy max, ठीक है। यहाँ पे तो यानी कि जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, टू टू, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है students, okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।